Hello, very good afternoon to all of you students, friends, YouTubers, जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे होंगे, आप सभी का स्वागत है टीचर सेलेक्ट एकेडमी के इस प्लेटफॉर्म पे। लास्ट टाइम हमने जो चर्चा किया था इंटेलिजेंस के बेसिक कंसेप्ट को लेकर हमने पिछले क्लास में सब चीज़ों को पढ़ा और समझा था। आज हम विशेष तौर पे ये जानने की कोशिश करेंगे कि इंटेलिजेंस से जुड़े प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं और उसके सीक्वेंस और सीरीज वगैरह को कैसे याद रखते हैं कि कौन सा आईक्यू लेवल के बच्चे किस श्रेणी या सीरीज में आएँगे या किस लेवल में होंगे, उसकी पूरी चर्चा आज करेंगे हम लोग। जैसा कि आप देख पा रहे हैं बोर्ड पे आपके सामने एक प्रश्न है यहाँ, इसमें लिखा हुआ है, आठवीं कक्षा का एक छात्र दसवीं कक्षा के गणित के प्रश्नों को आसानी से हल कर लेता है, तो उसका आईक्यू निकाले एवं श्रेणी बताएँ। उसका आईक्यू निकालना है और श्रेणी यानी कि उसका लेवल भी साथ साथ हमें बताना है। तो हम देख रहे हैं जैसा कि आईक्यू का फॉर्मूला पिछले क्लास में मैंने बताया था, IQ is equal to M A by C A into hundred. M A यानी मेंटल एज यानी बच्चे का मानसिक आयु, सी ए यानी क्रोनोलॉजिकल एज यानी कि वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। तो बेसिक कंसेप्ट में पूरे फॉर्मूले का मैंने एक स्प्लिट करके उसे फैला के आपके सामने प्रस्तुत किया था, हर टर्म को किस मनोवैज्ञानिक ने दिया था उसकी चर्चा कर चुके थे। आज हम विशेष तौर पे ये जानने की कोशिश करेंगे कि ऐसे प्रश्नों को सॉल्व कैसे करते हैं। दो तरह की चीजें हैं। प्रश्न में आप देखेंगे दसवीं कक्षा लिखा है, दस वर्ष नहीं लिखा है, जबकि हमारे फॉर्मूले में एज का यहाँ डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है कि यहाँ एज होना चाहिए, उसे क्लास से मतलब नहीं है। तो हम अपने आईक्यू के हिसाब से, अपनी समझ के हिसाब से क्लास को, मतलब जिस क्लास में वो बच्चा होगा उसका एक जनरल कंक्लूजन निकाल के हम ये चेंज कर सकते हैं कि उस क्लास में जनरली बच्चे किस उम्र के होते हैं, उस पर बात करते हैं। ये हो गया mental age, chronological age into hundred. Mental age हो गया टेंथ क्लास का, चूंकि बच्चा का आईक्यू लेवल ज्यादा दिख रहा है यहाँ, आठवीं कक्षा का है, दसवीं कक्षा का सवाल सॉल्व कर रहा है, इसे पता है कि वो उसका मेंटल एज ज्यादा है, तो मेंटल एज यहाँ टेंथ क्लास लिखा हुआ है, टेंथ क्लास है। क्लास को जब हम ईयर में चेंज करेंगे तो जनरली देखा जाता है कि दसवीं कक्षा तक जाते जाते बच्चे चौदह साल के हो जाते हैं। अगर आप पंद्रह साल भी लेंगे तो कोई खास फर्क पड़ने वाला नहीं है, डिजिट में एक दो पॉइंट आगे पीछे हो सकते हैं। दूसरी तरफ हम देख रहे हैं यहाँ सी ए है, C A for chronological age. Chronological age में आठवीं कक्षा यानी एट क्लास की चर्चा है और ये उसमें उम्र हम बारह साल मान लेते हैं, जब दसवीं में चौदह माना है तो आठवीं कक्षा में बारह वर्ष से मान के चलेंगे। तो हमने कक्षा को वर्ष में चेंज कर लिया। अगर आप इसको पंद्रह वर्ष ले लेंगे या कोई भी आदमी इसका डिजिट पंद्रह वर्ष अगर रखे तो इसको तेरह वर्ष मानना पड़ेगा।
लेकिन ऐसा ना हो कि वो मतलब श्रेष्ठ में आ रहा है तो अति श्रेष्ठ बच्चा हो जाएगा, जीनियस या क्रिएटिव हो जाएगा, इतना डिफरेंस नहीं होता है। इसलिए आईक्यू को हमेशा इंटरवल में प्रेजेंट किया जाता है कि एक वर्ष का आगे पीछे भी अगर हो तो एक सीक्वेंस, एक इंटरवल जो हमें प्रेजेंट है कि 110 से 119 के बीच जो भी बच्चे आएँगे वो सब क्या कहलाएँगे, श्रेष्ठ बालक कहलाएँगे, ये पहचान हो जाएगी। तो 111 भी आ सकते हैं, उसमें 12 भी आ सकते हैं और 118 भी आ सकते हैं, ये डिजिट उसमें समा सकता है, इसलिए इसे इंटरवल में प्रेजेंट किया जाता है, इसका कोई एग्जैक्ट डिजिट तय नहीं होता। तो यहाँ हम देख पा रहे हैं जो हमारा आईक्यू का फॉर्मूला है M A by C A into hundred, value को पुट करते हैं, मेंटल एज की जगह चौदह साल, यहाँ देख पा रहे हैं सब लोग, I Q is equal to यहाँ हमने लिखा है मेंटल एज चौदह साल और क्रोनोलॉजिकल एज बारह साल इंटू हंड्रेड। कभी भी आप ऐसा कोशिश मत कीजिएगा कि इसे सौ को और बारह को कट करके डिजिट छोटा कर लें, जब तक सौ के रूप में है हमारा कैलकुलेशन आसान रहेगा, इसलिए आप इन दोनों डिवाइड को डिजिट में कन्वर्ट कर लेंगे। चौदह में बारह से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास वैल्यू होगा वन पॉइंट वन सिक्स, है ना। तो वन पॉइंट वन सिक्स को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ सोलह हो गया। और जब ये एक सौ सोलह हो रहा है तो 116 किस श्रेणी में आएँगे, जो 110 से 119 के बीच जो लोग शामिल होंगे, इस आईक्यू लेवल के लोग, हम उन्हें श्रेष्ठ कहते हैं। तो सवाल में दोनों चीजें सॉल्व हो गई हमारी। एक तो निकालना था कि आईक्यू निकाले, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं प्रश्न में पहला काम आईक्यू निकाले, तो हमने आईक्यू निकाल लिया 116, 116 है, एवं श्रेणी बताएँ कि ये आईक्यू लेवल के बच्चे किस श्रेणी में आएँगे, तो श्रेष्ठ बच्चे कहलाएँगे। श्रेष्ठ को इंग्लिश में सुपीरियर कहते हैं। आसानी से इस प्रश्न को समझ गए। कक्षा में और वर्ष में जरूर फर्क करके बनाइएगा, ऐसा नहीं कि डिजिट मिला नहीं आठ दस बारह चौदह की बस भीड़ गए सवाल पे, ऐसा मत कीजिएगा। सवाल को समझिएगा, कक्षा लिखा है या वर्ष लिखा है, क्योंकि प्रश्न में कुछ भी लिखा जा सकता है, कक्षा हो वर्ष हो या कोई जनरल डिजिट बना सकते हैं, आपको गेस करने के लिए दे सकते हैं, तो उसका भी ध्यान रखेंगे। तो हमें एज में कन्वर्ट कर लेना है, अगर वो एज पहले से न दिया हो तो हमें उसे एज में कन्वर्ट कर लेना है और फिर तब हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब आते हैं क्लासिफिकेशन को समझने कि आईक्यू जो अलग-अलग हमें प्रेजेंट किए जा रहे हैं, यहाँ आप देख पा रहे हैं, इसमें उनकी श्रेणी क्या-क्या होगी। टर्मन की क्लासिफिकेशन सबसे बेहतर आती है। टर्मन ने जो वर्गीकरण किया है ये अब तक सबसे बेहतर है बाकी सबसे, इसलिए टर्मन की क्लासिफिकेशन को यहाँ प्रेजेंट किया गया है आपके समझने के लिए। इसमें देख सकते हैं सबसे पहला जिसका सबसे आईक्यू लेवल सबसे डाउन होता है, हम उसे कहते हैं वो जड़ बुद्धि का होता है, जड़।
इसको इंग्लिश में इडियट बोलते हैं। इनका आईक्यू लेवल ज़ीरो से चौबीस होता है। अक्सर आम बोलचाल की भाषा में लोग प्रयोग करते हैं किसी भी अपने दोस्तों के लिए, दूसरों के लिए कि फलाने का आईक्यू तो रूम टेम्परेचर से भी लो है। आप समझ सकते हैं, पटना में अभी रूम टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस है और यहाँ ज़ीरो से 24 की अगर बात हो रही है डिजिट की तो ये वो आईक्यू वाले लोग हैं जिनका आईक्यू रूम टेम्परेचर से भी लो है। यानी कि आप बुद्धि की कल्पना नहीं कर सकते इनमें। तो ज़ीरो से 24 वाले इडियट में शामिल हो गए। ऐसा नहीं कि आप किसी को यूँ ही इडियट कहते हो अपने दोस्त को, भाई बहन को, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो ये वाला इडियट है। साइकोलॉजिकली ये वाले इडियट सिर्फ़ बहुत कम दो परसेंट, एक परसेंट लोग पूरी दुनिया में होंगे जिनका आईक्यू लेवल ज़ीरो से चौबीस के बीच होता है। सेकंड है मूढ़ बुद्धि। बुद्धि को यहाँ डॉट डॉट किया गया है। मूढ़ बुद्धि, इसको इंग्लिश में इम्बेसाइल बोलते हैं। इनका आईक्यू लेवल 25 से उनचास के बीच होता है। डिजिट मैच नहीं कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि 24 हम वहाँ ज़ीरो से 25 लिख दे, फिर यहाँ 25 से उनचास लिख दे, और अगर गलती से आपका आईक्यू अगर निकालें और 25 आ जाए तो आप कंफ्यूज होने लगेंगे, उसको कहाँ रखे, ऊपर रखे कि नीचे रखे। इसलिए डिजिट में डिफरेंस है, ज़ीरो से 24 तक यहाँ रखेंगे, फिर 25 से उनचास तक हम इसे मूढ़ में प्रेजेंट करेंगे। इम्बेसाइल कहलाते हैं, जो इडियट से थोड़ा बेहतर होते हैं। थर्ड टर्म में आप देख रहे हैं, तीसरे में क्षीण बुद्धि, जिनका दिमाग बहुत ही क्षीण या कमज़ोर होता है, बहुत कमज़ोर बुद्धि के लोग, उनको फीबल माइंड कहते हैं इंग्लिश में, फीबल यानी कमज़ोर। इनका आईक्यू 50 से चौहत्तर के बीच होता है। नेक्स्ट है मंद बुद्धि। मंद बुद्धि तो कक्षा में भी हमारे मिल जाते हैं। आप जब स्कूल टीचर बनेंगे तो उसमें आप मंद बुद्धि बच्चों को देख पाएँगे जो स्कूल तक आते हैं। हर चीज में स्लो होते हैं, हर काम में, सिर्फ पढ़ाई लिखाई नहीं, कोई भी काम को करते हैं, हर काम में उनकी सुस्ती देखी जा सकती है। हम कहते हैं वो मंद बच्चे होते हैं। इनको इंग्लिश में डल कहते हैं और उनका आईक्यू होता है 75 से नवासी के बीच, 75 टू 89 के बीच इनका आईक्यू लेवल होता है। अब यहाँ से जरा दो तीन पॉइंट समझने की जरूरत है। मंद बुद्धि के ऊपर जो तीन आप देख पा रहे हैं, इडियट, इम्बेसाइल और फीबल माइंडेड, इन तीनों को हम बेहतर नहीं बना सकते, लेकिन इतनी एजुकेशन, इतनी ट्रेनिंग जरूर दे सकते हैं कि वो अपनी जिंदगी को अच्छे तरीके से गुजार सके, अपना काम खुद कर सके, अपनी जीविकापार्जन के लिए वो कुछ काम कर सके और दूसरों पर उसकी निर्भरता खत्म हो जाए। इन तीनों को उतनी ही शिक्षा देते हैं ताकि वो अपने जीवन को क्या करे, किसी दूसरे पर जो निर्भर है उसका जीवन वो न रहे। कम से कम उसे बाथरूम ट्रेनिंग वगैरह, अपने से नहाने धोने, कपड़े पहनने, इन सब के तरीकों को हम इन तीनों को सिखाने की कोशिश करते हैं। हम इन्हें डॉक्टर इंजीनियर नहीं बना सकते, लेकिन अपनी जिंदगी खुद गुजार सके कम से कम इस लायक जरूर बना सकते हैं।
मंद बुद्धि को हम औसत बुद्धि वाला बना सकते हैं मेहनत करा के, ट्रेनिंग देकर, उसके साथ लगातार समय देकर हम मंद बुद्धि वाले बच्चों को बेहतर कर सकते हैं। लेकिन मंद बुद्धि से जो लोग कमजोर हैं उनका कुछ नहीं किया जा सकता, उनका मालिक केवल ईश्वर ही हो सकता है। तो मंद बुद्धि जो होते हैं, जिनका 75 से नवासी के बीच आईक्यू होता है, उनको हम औसत बना सकते हैं। ये हमारे पास शिक्षक के पास, एक ट्रेनर के पास क्षमता होती है। तो इसके बाद मंद के बाद हम औसत बुद्धि वाले बच्चों को देख पा रहे हैं। औसत यानी कि एवरेज, क्वेश्चन में ये कई बार सीटेट वगैरह में आ चुका है, आप इसको ध्यान रखेंगे। औसत बुद्धि वाले बच्चों के आईक्यू कितना होता है? तो 90 से 109 के बीच ये औसत बुद्धि वाले होते हैं। आसान भाषा में कहें तो हर कक्षा में 90 परसेंट से ज्यादा स्टूडेंट औसत होते हैं और दो या तीन प्रतिशत उसमें क्रिएटिव होते हैं, दो या तीन प्रतिशत जीनियस होते हैं और दो या तीन प्रतिशत ही ये कम बुद्धि वाले लोग होते हैं। इस इनकी संख्या बहुत ज्यादा नहीं होती। बहुत कम बुद्धि वाले बच्चों की संख्या भी दो से तीन परसेंट है, इससे ज्यादा नहीं है। बहुत ज्यादा बुद्धि रखने वाले बच्चे, जैसे क्रिएटिव हो गए, गिफ्टेड हो गए, जीनियस बच्चे हो गए, उनका आईक्यू लेवल काफी हाई है, उनकी संख्या में भी दुनिया में बहुत कम है, क्लासरूम में बहुत कम देखने को मिलते हैं। तो औसत के ऊपर और औसत के नीचे काफी कम लोग आते हैं, मतलब जो जीनियस है, क्रिएटिव है, गिफ्टेड है, उनकी संख्या दुनिया में कम है। सबसे ज्यादा किसकी संख्या है? औसत की। जब हम इसे नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व पे लेते हैं, एनपीसी जिसको बोला जाता है, तो उस पे हमें पता चलता है कि सबसे ज्यादा डाटा स्टूडेंट्स का जो एवरेज डाटा होता है वो यही हमारा होता है। जब आप पेपर वगैरह चेक करेंगे ना स्कूल में बच्चों की, तो देखेंगे कि आप एवरेज मार्क्स लाने वाले बच्चों की संख्या बहुत ज्यादा है, जो लगभग एक जैसे नंबर लाए हैं बीच वाले। सबसे टॉप वाले की संख्या बहुत कम होती है और सबसे लास्ट वाले की संख्या बहुत कम होती है। यानी 30 परसेंट पर पास होने वाले भी स्टूडेंट बहुत कम मिलेंगे और 90 परसेंट से ज्यादा लाने वाले स्टूडेंट्स भी बहुत कम मिलेंगे। लेकिन 50 टू 90 परसेंट के बीच में आने वाले स्टूडेंट की संख्या सबसे ज्यादा है, जिन्हें हम औसत के तौर पे देख सकते हैं। तो ये हुआ औसत, जिसकी संख्या सबसे ज्यादा होती है। हम और आप शायद इसी श्रेणी में आते हैं। श्रेष्ठ बच्चों की अगर बात करें तो अभी आपने देखा जो आईक्यू 110 से 119 के बीच <clears throat> अपनी प्रेजेंटेशन देते हैं, जिनका आईक्यू लेवल 110 से 119 के बीच होता है, वो सभी बच्चे श्रेष्ठ बच्चे कहलाएँगे। श्रेष्ठ के बाद देखते हैं तो अति श्रेष्ठ बालक है। अति श्रेष्ठ बालक की पहचान है कि इनका आईक्यू लेवल 120 से एक के बीच होता है। इन्हें इंग्लिश में वेरी सुपीरियर कहते हैं। सुपीरियर से ज्यादा हो गए तो वेरी सुपीरियर कहलाते हैं। तो इतने तथ्यों को समझा अभी आपने, इन चीजों को देखा। अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और कहीं भी रहिएगा, इसे मोबाइल में एक स्क्रीनशॉट, एक पिक्चर के रूप में देखकर आप इसे याद रख सकते हैं। आपका काम बिल्कुल आसान हो जाएगा। एक नज़र कभी भी डालिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, दूसरों को शेयर कीजिए, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अति श्रेष्ठ तक की तो बात हम कर चुके हैं, अब थोड़ा सा इसके आगे बढ़ते हैं कि इसके आगे बुद्धि वाले लोग कौन कहलाते हैं। इससे आगे अगर बढ़ेंगे तो वो जीनियस होगा हमारा। तो अब हम जानेंगे अति श्रेष्ठ से अधिक बुद्धि वाले बच्चों को क्या कहा जाता है, इसको समझते हैं। उनको प्रतिभाशाली कहेंगे, इंग्लिश में जीनियस बोला जाता है। इनका आईक्यू 140 से एक सौ उनसठ के बीच होता है। जीनियस बच्चे, इसके गुण वगैरह की चर्चा हमने प्रीवियस वीडियो में आ, काफी किया हुआ है। जीनियस बच्चों के गुण के बारे में अलग पढ़ाया समझाया गया है, क्रिएटिव बच्चों का अलग और गिफ्टेड बच्चों का अलग। आप चाहें तो पुराने वीडियोस को देख सकते हैं, उसमें हमारे चैनल लिस्ट में वो सब शामिल होंगे। तो जीनियस बच्चों का आईक्यू 140 से एक सौ उनसठ के बीच होता है। इसके बाद क्रिएटिव बच्चों की बात करते हैं, जिनको सृजनात्मक बालक कहा जाता है या सृजनात्मक बुद्धि वाले बालक। इनकी आईक्यू 160 प्लस होती है। अब सवाल कभी-कभी ऐसे भी आते हैं कि सृजनात्मकता में क्या शामिल होता है, तो जो बच्चा सृजनात्मक है, है कौन सा इसमें पहले से शामिल है, तो जीनियस है, क्योंकि जीनियस से ज्यादा आईक्यू क्रिएटिव बच्चों का होता है। तो जिनका आईक्यू ज्यादा होगा वो अपने कम आईक्यू वाले को अपने में शामिल कर लेते हैं। इस बात का ध्यान रख के प्रश्न को सॉल्व कीजिएगा। सृजनात्मक बालक 160 प्लस आईक्यू, और सबसे हाईएस्ट जिनका आईक्यू लेवल होता है हम उन्हें कहते हैं वो गॉड गिफ्टेड बच्चे होते हैं, उपहारात्मक बच्चे कहलाते हैं। तो गॉड गिफ्टेड बच्चों के आईक्यू का एग्जैक्ट कोई आइडिया नहीं लग सकता, ऐसा टर्मन ने बताया था। 200 भी हो सकता है, 250 भी हो सकता है, या उससे भी ज्यादा हो सकते हैं, कोई आइडिया नहीं है। गिफ्टेड बच्चों के आईक्यू का कोई अंदाजा नहीं होता है क्योंकि वो गॉड गिफ्टेड है, और गॉड गिफ्टेड होने का मतलब ऐसा कोई चीज, कोई काम नहीं है या उसके लिए हमने कोई ऐसा बेहतर टेस्ट नहीं प्रिपेयर किया है जो उसकी अच्छी तरह जांच कर सके उसके आईक्यू की और फिर प्रेजेंट कर सके। तो उपहारात्मक या गिफ्टेड बच्चों के लिए लिख दिया जाता है नो आइडिया। इसका आईक्यू वगैरह का कोई खास आइडिया किसी को नहीं होता। 200 या 200 प्लस अगर लिखा रहे ऑप्शन में तो आप उसे चूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आपने देखा कंप्लीट टर्मन का क्लासिफिकेशन किस रूप में है और क्या-क्या चीजें इसमें शामिल हो सकती है। अब गिफ्टेड जो बच्चा है वो जीनियस भी होगा, क्रिएटिव भी होगा, ये भी दोनों समझ लीजिएगा। जो गिफ्टेड है वो क्रिएटिव भी है और जीनियस भी है, क्योंकि गिफ्टेड का आईक्यू सबसे ज्यादा होता है। इसको थोड़ा सा एनालिसिस करके तब प्रश्न को सॉल्व कीजिएगा। जीनियस के अंदर क्रिएटिव शामिल नहीं हो सकता, ऐसा ऑप्शन में दे कि कौन सा लाइन सही है चूज कीजिए, बहुत सोच समझ के यहाँ चयन कीजिएगा।
क्रिएटिव के अंदर गिफ्टेड शामिल हो सकता है, लेकिन जीनियस के अंदर उल्टा बोल रहे हैं, गिफ्टेड के अंदर क्रिएटिव और जीनियस दोनों शामिल हो सकते हैं। क्रिएटिव के अंदर जीनियस शामिल हो सकता है, लेकिन जीनियस के अंदर ना क्रिएटिव शामिल होगा, ना गिफ्टेड शामिल होगा। इस बात का खास ध्यान रख के तब प्रश्न को हल कीजिएगा। इस चैनल पे नए हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और पुराने वीडियोस को देखिए ताकि सबका कॉम्बिनेशन आपका सेट हो सके एग्जाम के लिए। पुराने वीडियोस को देखिएगा तो इसमें जीनियस के गुणों की चर्चा अलग की गई है, क्रिएटिव की अलग, गिफ्टेड की अलग, और इनमें जो मंद बुद्धि बच्चे हैं, पिछड़े बच्चे हैं, उनकी अलग चर्चा की गई है। तो उन सारे वीडियोस को भी आप देख के अपना कंसेप्ट बिल्ड कर सकते हैं ताकि एग्जाम में आपको किसी तरह की कोई दिक्कत न हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो के साथ अगली बार मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, शुक्रिया, आदाब आप सभी का। Bye bye.